अब भी हम है सोरर में और हम जा रहा है मा सितला मंदी सोरर में तो चलिए चलते हैं सितला मंदीर में और वहां जाकर दर्शन करते हैं सितला माता की तो चलिए चलते हैं झाल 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 जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं यह सितला माता का मंदीर है तो चलिए मैं आपको सितला माता के दर्सन कराता हूँ और आगे चलते हैं सितला मंदीर के ओर मैं अभी धीरे धीरे करके सितला माता मंदीर के ओर आगे बढ़ते जा रहा हूँ अब आप यहां से सितला मंदीर का नजारा देख सकते हैं यहां से सितला माता मंदीर का नजारा कुछ इस्तरा से है आप अभी देख पा रहा हूँगे मैं आपको सितला माता मंदीर के चार ओर का नजारा दिखा रहा हूँ और आप सामने देख सकते हैं यहां पर सितला माता मंदीर का प्रवेज़ द्वार बना हुआ है तो चलिए अब हम धीरे-धीरे करके सितला माता मंदीर के और आगे बढ़ते जाते हैं हम अभी धीरे-धीरे करके सितला माता मंदीर के और आगे बढ़ते जा रहे हैं अब हम सितला माता मंदीर के पास पहुँच चुके हैं यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सितला माता मंदीर का प्रवेस द्वार बना हुआ है, तो चलिए अब हम सितला माता मंदीर के अंदर प्रवेस करते हैं, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर स्री दंता स्री का मंदीर बना हुआ है, और यह मंदीर का प्रवेस कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह दंतस्री के मंदीर है और इसी के नीचे देख सकते हैं यहाँ पर जोड़ जामारा प्रजलित की गई है इनको भी आप देख सकते हैं अब हम सितला माता मंदीर के पास पहुँच चुके हैं तो चलिए अब हम सितला माता मंदीर के अंदर प्रवेस करते हैं हम अब सितला माता मंदीर के अंदर प्रवेस कर चुके हैं और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर सितला माता का मुर्ती बना हुए है इनको आप भी देख पा रहोंगे अब आप देख सकते हैं मंदीर के बाहर राम लस्वन और सीदा जी की मूर्ती बनी हुई है इनको भी देख सकते हैं और यहाँ पर हनमान जी की भी मूर्ती बनी हुई है और यहाँ पर हवान कुन बना हुआ है मा सितला आपकी मनो काम ना पूर्ण न करें और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मंदीर समीती के सदेशियों के नाम लिखे गए हैं इनको आप पढ़ सकते हैं और यहाँ पर दान दाताओं के भी नाम लिखे गए हैं अब हम मंदीर के बाहर आ चुके हैं अब आप यहां से मंदीर के बाहर कना जारा देख सकते हैं आप अभी देख सकते हैं यह मंदीर के बाहर कना जारा है और आप सामने देख सकते हैं यहां पर काली माता का मंदीर बना हुआ है तो चलिए अब हम दिरे दिरे करके काली माता मंदीर के और आगे बढ़ते जाते हैं मैं अभी दिरे दिरे करके काली माता मंदीर के और आगे बढ़ते जा रहा हूँ मैं अब काली माता मंदीर के पास पहुँच चुका हूँ अब आप यहाँ पर काली माता के दर्संकर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह कुछ इस्तर से काली माता की मुर्ति बनी हुई है और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर संकर भगवान की भी मुर्ति बनी हुई है इनको भी आप देख सकते हैं सितला मंदीर के बाहर बहुत सारे और देवी देवी देवता हैं यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पेड़ की नीचे भी कुछ देवता हैं इनको भी देख सकते हैं यह देवता यहाँ पर है इनको आप अभी देख पा रहे होंगे मैं आपको यहाँ का दर्संक्रा देता अब हम मंदीर के बाहर आ चुके हैं अब आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर नंदी महराज और सीलिंग बना हुआ है और यहाँ पर तलाब जाने का रास्ता बना हुआ है अब आप यहाँ से तलाब का नजारा देख सकते हैं यह मंदीर के बाहर जो तलाब है उसका नजारा है बहुत ही खुशुरत दिखाई दे रही है यहाँ से तलाब का नजारा आप अभी देख पार होंगे इस तलाब का नजारा को बहुत ही खुसरत नजारा है अब हमने सितला माता मंदीर का पुरा वीडियो बना लिया है तो चलिए अब हम यहां से वापस चलते हैं मैं अभी धीरे धीरे करके वापस अपनी गारी की और आगे बरते जा रहा हूँ अगर आपके आसपास भी कोई ऐसी अच्छी जगा है जिसका वीडियो हमने अभी तक नहीं बनाए है और उसका वीडियो आप हमारी यूटूब चैनल पर देखना चाते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं मैं जल्द ही उस जगा का वीडियो बनाने की कोशिस करूँगा अब हम लगभग लगभग मंदी से बहार आ चुके हैं आप सामने देख सकते हैं यहाँ पर हमारी गारी खड़ी हुई है यह देख पा रहे हुँगे यह हमारी गारी है जिसमें हम वीडियो बनाने आये हुए हैं तो चलिए चलते हैं वापस और मिलते हैं नेस्ट वीडियो में अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाई टेक केर बाइबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाब झाल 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 झाल